अब हम देखेंगे एक लाइन को दूसरी पैरलल लाइन के से ड्रॉ करना है तो सपोज अभी हमारे पास ये एक लाइन है स्टे There start line है और यह लाइन को हमको दूसरी लाइन अभी पेरलल निकालना है तो सफोज इस लाइन एल और इसको हमको लाइन एम पैरलल निकालना है आएवा यूजिंग सेट स्क्वे स्क्वेर तो हम कैसे करेंगे कि कोई भी एक point P लेंगे on about this line और एक set square लेंगे और एक दो set square हमको लेना है इसमें एक set square है यह line point P को touch करके ऐसा रखेंगे इतना बड़ा set square ने तो मैं आपको यहाँ पर सिर्फ ड्रॉआ करके दिखा रही हूँ यह first set square है इसको हमको line point P को ऐसे touch करके ऐसे यहाँ पर रखना है और उसका base जो है यहाँ पर line L पर वो लाए होना चाहिए और दूसरा set square जो है हम वो कैसे क्या करेंगे यह line P पर उसका base होना चाहिए दूसरे set square का हम उल्टा रखेंगे as compared to the set square यह second set square है हमारा तो second set square को हम लोग कैसे रखेंगे उल्टा वो point P पर उसका base रहेगा और हम वो यह जो side है उपर की वो नीचे रहेगी और यहाँ पर फिर हम लोग यह set square रखके क्या कर देंगे एक line draw कर देंगे and this is a line M which is parallel to this line L यह हो गई first method next method देखते है फिर से to draw how to draw a parallel line to given line suppose है हमको given line है line L और इसके उपर दो point लेंगे outside this line point P लेंगे और point P से सीधा perpendicular draw करेंगे perpendicular मतलब आपको पता होगा कि जो line दूसरे line के साथ 90 degree का angle बना रही है उसको हम लोग बोलते है perpendicular point दूसरा point लेंगे क्यूँ वहाँ से भी एक perpendicular draw करेंगे और फिर यह दोनों lines को अगर हमने join कर लिया तो हमको बता चलेगा कि यह जो उपर वाली line है यहां पर मेरे पास कुछ instruments नहीं है तो वो line इतनी स्ट्रेट नहीं आएगी बट इस line should be straight line तो यह स्ट्रेट नहीं रही भी तभी भी चलता है बट पैरलल रहनेची है दूसरे नीचे वाले line को तो यह line क्या हो गई उसको parallel तो यह simple construction हुआ अब हम देखते है अगर हमको कोई major दिया है उतने distance पर सपोज यह line से यहाँ दूसरी line जो parallel है उसके बीच का distance दिया है तो कैसे find out करना हो देखते है तो line L लिए है हमने और हमको सपोज बोला है कि line दूसरी line parallel line यह line L को draw करनी है at a distance 2.5 cm तो क्या करें कि दो points लेंगे 2.5 cm पर यह line से line L से 2.5 cm पर दो point लेंगे सपोज यह distance है 2.5 cm का यह point P लिया 2.5 cm पर और point Q लिया इसके पहले जो हमने लिया था ना यहाँ पे से P और Q पॉइंट विच पॉइंडिकुलर टू इस line तो यह point P और सपोज इसको नाम M दिया और M दिया तो length जो है दोनों की length of P M and length of Q N should be equal दोनों की length क्या रहनी चीए? equal रहनी चीए तो यह वो दूसरी line जो रहेगी उपर वाली नीचे वाले line को parallel रहेगी या given line को दूसरी line parallel रहेगी तो यह दोनों भी points का distance है from this line given line should be equal दोनों की length क्या रहनी चीए? equal तो हम क्या करेगे? अगर हमको बोला है कि यह line को दूसरी line draw करनी है parallel line at a distance of 2.5 cm तो दो points लेंगे, points P and Q कितने distance पे लेंगे यह line के? यह line के उपर 2.5 cm के distance पे लेंगे और लेने के बाद दोनों से भी perpendicular draw करेंगे और या तो फिर यह line एक perpendicular लेंगे दोनों भी और 2.5 cm का distance लेंगे, compass में या scale से measure करेंगे और measure करके mark कर लेंगे 2.5 cm का distance और जहाँ पे 2.5 cm का distance आ रहा है वहाँ से एक line pass होगी और वो जो line रहेगी, that line will be parallel to given line तो ऐसे हम लोग given line, मतलब दिये गए distance पे कोई line जो है उसको दूसरी line draw कर सकते है parallel line at a given distance झ apolog regular झाल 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 झाल